सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर मेरे रेसिपी पसंदा है तो एंड तक देखेगा और एंड पे तक देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दीजेगा आई ये इंग्रीडियेंट्स पे नजर डालेते मैंने बक्री के तीन भेजे लिये हैं और इन्हें अभी थोड़ा सा हलका सा उपर से वाश किया है सिर्फ और तो मेरे पास थोड़ा सा कर्ड है एक्रोडिंग टुमाई भेजे मैंने हाफ बोल कर्ड लिया है मिरे पास चॉप क्रीन चिली जेंड चॉप्ट अनियन है जिंजर कालिक पेस्ट है और मेरे स्पाइसेज में में पास सॉल्ट गरम मसाला रेड चिली पॉर्डर और ये थोड़ा कुटावा जीरा और हल्दी है वीडियो को एंड तक फॉलो करीगा ताकि आप इसकी प्रॉपर डिटेल्स एंड तक जान सकें मैंने भेजी मेंसे बॉइल करने से पहले ही जितनी वेंस रिमूव हो सकती थी पहले वही रिमूव करनी आप भी ऐसा कर सकते हैं नहीं तो आप इसको बॉइल करकर भी इसकी वेंस रिमूव कर सकते हैं लेकिन मैं थोड़ी बहुत वेंस बॉइल करने से पहले भी रिमूफ कर देती हूं ताकि मुझे बॉइल करने का बाद इसे इसमेंसे वेंस निकालनी और असान हो जाएं मैंने बेज़ को बॉइल करने रग दिया थीनो मैंसे जितीनी मुझे से वेंस रिमॉफ कर लीया और मैंना भी जको थोड़न से पानी मा बॉइल करने रग दियाThis 你 मैं थोड़ा सा 1-4 टी स्पून हल्दी एड़ कर दूंगी ताकि मेरे बेजे हल्दी में आर अच्छे से बॉइल हो जाएं टू टू थ्री बॉइल्स जब इसमें अच्छे से आ जाएं तो इसकी फ्लेम आप आफ कर दीजिए आपके बेजे आल्मोस्ट बॉइल हो चुके होंगे और इसे थोड़ी देर इसी पानी में रहने दीजेगा मेरे बेजे अल्मोस्ट बॉइल हो चुके हैं देखिया और इसमें से में से थोड़ी सी और जो में से वेंस रिमूव हो सकती हैं वो भी आप रिमूव कर लीजे मैंने अब एक कड़ाई ले ली है कड़ाई में थोड़ा सा ओइल आट कर लिया है और इसमें अपना कुटावा जो जीरा है वो आट कर रही हूँ कुटावा जीरा सबसे पहले आट कर लीजे अपने ओईल में और से थोड़ा सा सौटे कर लीजे फिर जिंजर गार्लिक पेस्ट आट कर लीजे अपने ओईल में अब एपने जिंजर गर्लिक पेस्ट के बाद इसमें छॉप्ट ओनियंस और चॉप्ट ग्री चिली एड गरूँगी यह मेरे पास 2 छॉप्ड ओनियंस है और 3 तो 4 ग्रीन चिली अब इसमें सार मसाला अपना १ण मसाला अपना गर्म मसाला हल्दी पॉड़र, रेड चिली पॉड़र एंड सॉल्ट सब एड़ कर लूगी आप अपने स्पाइस अपने टेस्ट के क्रॉडिंग एड़ करिए अब हमने ओनियन्स को थोड़ा सा सॉटे कर लेंगे ताके सॉफटन ना पोजाएं ओईल में जब ओयल में थोड़ी से ऊणियं शफटन अपोजाएं तो आप इसमें अपने बॉइल्ड और रिमॉवड जो वेंस हमने बेजो में से रिमॉव कर लिन थी वह निकाल लीजे और भीज़ा एड कर दीजे और भीज़ा एड़ कर दीजिए ऐ और भीजो ये थोड़ा सा मैक यह भूनी प्यास मैंने वन एंड आफ टीस्पून ही एड़ किया है 10-15 मिनिट स्लो फ्लेम पर रखने के बाद मेरे भेजे अलमोस्ट भून चुके हैं अच्छे से इसमें दही का पानी खतम हो चुका है और अब इसमें मैं आट कर लूँगी कॉरियंडर चॉप्ट कॉरियंडर अब बेजे अलमोस्ट रेड़ी है आप इसमें चॉप्ट जिंजर भी आट कर सकते हैं लेकिन विपास अब जिंजर अविलेबल नी थी इसलिए मैंने जिंजर नहीं आट की आप इसमें कॉरियंडर आट करिया और आपके बेजे अलमोस्ट रेड़ी इसलिए अलमोस्ट रेड़ी है तो सर्फ इजी एंड कोईक रेड़ी है बहुत ही टेस्टी भी बनती है होपिं यू आई हो तो लाइक तो बनता है लाइक कर दीजेगा और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गो एंड हिट दी सब्सक्राइब बटन एंड बेल आइकन टू थैंक यू फॉर वाचिंग मिलती हूं मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे हल्दी बाई